Hello my dear friends, नमस्ते। Welcome to our channel lets learn English. आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं hindi phrases in English. बहुत ही कॉमन वाक्य हम आपके लिए लेकर आए हैं जिनको आप English में रोज डेली अपने फ्रेंड्स के साथ बोल सकते हैं, अपनी फैमिली के साथ बोल सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला फ्रेज है क्या बात है। एक्सप्रेशन हम इसको कैसे देते हैं? वाओ। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। Wow, I feel like royalty. Wow, I feel like royalty. अमीरों जैसा फील हो रहा है उसको, आपके फ्रेंड को, किसी को भी, आपको। Next example is wow, you are looking amazing. ये आप किसी को कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं। Wow, you are looking amazing, beautiful, very pretty. Next is शाबाश। बहुत कॉमन फ्रेज है, बहुत कॉमन वर्ड है ये शाबाश। इसको English में हम बोलते हैं वेल डन। बहुत सुना होगा आपने ये वेल डन। चलिए इसको एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। The drama is very well done with naturalistic acting. Drama बहुत अच्छा था और उसकी जो एक्टिंग थी बहुत ही नेचुरल थी, ओरिजिनल थी। Next example, well done employees, you all did great. Employees, आपने बहुत अच्छा काम किया है, यू ऑल डिड ग्रेट। आपके बॉस का कॉम्प्लीमेंट था। नेक्स्ट इज सच में, रियली, इज इट सो। हम ऐसे भी यूज कर सकते हैं इसको। एक शौक की तरह लग सकता है और हम इसे एग्जाम्पल से और क्लियर करते हैं कि आप रियली को कैसे यूज कर सकते हैं। Example, I got the job. तो आपकी मदर को विश्वास नहीं हुआ, उन्होंने बोला रियली। आपके फ्रेंड्स ने पूछा really, you really got the job, तुम्हें सच में जॉब मिल गई है। Next is I am really hungry. ये एक्सप्रेशन है कि आपको भूख लग रही है, मुझे सच में भूख लग रही है। इसमें कुछ आपसे किसी ने पूछा नहीं है रियली तुम्हें सच में भूख लग रही है। नेक्स्ट फ्रेज इज एक बात बताऊं, गेस व्हाट। बहुत ही अच्छा फ्रेज है ये। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं कि हम इसे कैसे यूज कर सकते हैं। Hey, you will never guess what happened tonight. तुम लोग अपने फ्रेंड से बोल रहे हो कि तुम गेस नहीं कर सकते हो कि क्या हुआ आज रात को। और guess what, my wife and I had dinner last night. Hey, मैंने मेरी वाइफ के साथ डिनर किया पिछली रात को। ये बहुत अच्छा एक्साइटमेंट के साथ आपने इस चीज को बोला। So guess what.
नेक्स्ट इज झूठ बोल रहे हो। यू आर लाइंग बहुत ही फर्मनेस के साथ किसी ने आपको बोला, झूठ बोल रहे हो या आपने किसी से बोला you are lying now you are lying to me about being sick आपने झूठ बोला मुझसे कि तुम बीमार हो। और you have been lying to me तुम मुझसे झूठ बोल रहे थे। You have been lying to me आप मुझसे झूठ बोल रहे थे। एक तरह से किसी को डांटने का या किसी से सच बुलवाने के लिए अपन you are lying phrase use करते हैं। नेक्स्ट इज क्या यह सच है? English में इसको कैसे बोलेंगे? इज इट ट्रू चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। Is it true she didn't know him क्या ये सच है? शी मतलब लड़की। She didn't know him वो उसको नहीं जानती है। और it was true she didn't know him इसका आंसर भी है इसमें। यस yes, ये सच है कि वो उसे नहीं जानती है। इज इट ट्रू आगे चलते हैं बढ़ते हैं आगे देखते हैं आगे हमारा कौन सा फ्रेज आने वाला है। ये कैसे हुआ? हाउ कम एग्ज़ाम्पल से समझते हैं इसको। How come you didn't go for the show तुम शो के लिए कैसे नहीं जा पाए? How come your English is getting so much better कैसे तुम्हारी English बहुत अच्छी होती जा रही है डे बाय डे दिन ब दिन? हाउ कम इस फ्रेज का यूज़ इस तरह से आप कर सकते हैं। ये कैसे हुआ? आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला फ्रेज कौन सा है। सही कहा। That's right that's right just run away when things get difficult ये सही है कि जब चीज़ें बिगड़ने लगे तो हमें वहाँ से चले जाना चाहिए। और I don't think that's right अगर आप किसी चीज़ से एग्री नहीं करते हैं तो आप बोलते हैं कि मुझे नहीं लगता कि ये सही है। I don't think that's right दोस्तों, इन phrases को आप आपकी नोटबुक में या कहीं पर भी रजिस्टर में नोट करते जाइए जो आपको लगता है कि आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं आपके कॉन्वर्जेशन में। नेक्स्ट इज कुछ तो बोलो। Say something very common phrase example please John say something don't avoid me John कुछ बोलो, मुझे अवॉइड मत करो। और say something about your family Rini किसी से आप पूछ रहे हैं कॉन्वर्जेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो आप उसको कैसे बोलेंगे? Say something about your family आपकी फैमिली के बारे में कुछ बताओ। से समथिंग कुछ तो बोलो।
नेक्स्ट इज, देखते हैं अगला फ्रेज कौन सा है। सुनो। छोटा सा है बट बहुत ही कॉमन फ्रेज है और बहुत ही यूज आता है ये। लिसन, सुनो। John, listen to me. Viewers, listen to me. जैसे कि आप मुझे सुन रहे हैं तो लिसन टू मी, सुनो मेरी बात। और my parents use to listen to those old songs. सबके पेरेंट्स पुराने सॉन्ग्स बहुत पसंद करते हैं, तो my parents use to listen to those old songs. पुराने सॉन्ग्स को सुनते हैं मेरे पेरेंट्स। नेक्स्ट इज सराहना करना और अप्रिशिएट करना, जो डिजर्विंग है, जो डिजर्व करते हैं उनको अप्रिशिएट करना। I really appreciate your work, मैं तुम्हारे काम की सराहना, सराहना करता हूँ। और we appreciate the need for immediate action, जो एक्शन टाइम पे लिया जाए उसको हम अप्रिशिएट करते हैं, उसकी सराहना करते हैं, उसको उस सामने वाले को मोटिवेट करते हैं, तो अप्रिशिएट। और we should appreciate everyone if he और शी इज डिजर्विंग, हमें अप्रिशिएट करना चाहिए लोगों को। नेक्स्ट इज क्या चल रहा है, व्हाट्स गोइंग ऑन। बहुत कॉमन फ्रेज है। टीचर्स और आपके पेरेंट्स या आप किसी से पूछते हैं, डाउटफुल होते हैं, तो व्हाट्स गोइंग ऑन, हम्म, क्या चल रहा है। Who knows what's going on in that head, किसको पता है कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है। और Martha, what's going on these days, एक तो नेगेटिव फ्रेज है, एक पॉजिटिव फ्रेज है। आप मार्था से पूछ रहे हैं कि क्या चल रहा है लाइफ में, क्या चल रहा है आजकल, क्या कर रही हो तुम। सो दोस्तों, ये थे हमारे कुछ phrases. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ जिनको ज़रूरत है English इंप्रूव करने के, एंड Subscribe करें हमारे चैनल को। थैंक यू सो मच। नमस्ते। God bless you. Stay home, stay safe. नमस्ते।